नमस्कार आप देख रहे हैं डबलेश न्यूस जनजन की आवाज जर में आपके साथ हूँ शीतल खवसी आईए देखते हैं आज की विशेश कबर आज में अमराती में विशेश सूप्सिसली आया अभी हज 2020 की शुरुवात हुई यहां पर जाकिल जमाल जीकी नित्रुत में जनवाजी के सेयोग से हम लोगों ने हज का फॉर्म भरने के सेंटर शुरू किया हुए है वहाँ सेंटर पर जो हमारे मुस्लीम भाई हज पर जाना चाहते हैं वो जाके अपना फार्म बढ़ सकते हैं और अब हज कमिट्रिया इप इंडिया ने यहीं सुझा दिए है कि हम मुबाई से भी फ़र्म बढ़ सकते हैं जो मोबाई में एप है हमारा प्लेइ स्टोर से उस पर गए थे जिसमें एक लाग शरेस्जार हज यात्री हज कमीटिया फिंडिया के तरफ से ट्रफिल कि और सिस्टी थाउजन्ट जो हमारी आजमीन हैं जो हज यात्री हैं वो प्रावेट टूर से ट्रफिल कि मुझे लगता है कि इस बार जो कोटा है उपधार मत्री मोदी जी के सयोग से उनके कोशितों से बढ़ने वाला है पिछली बार हमारा भारत देश दुनिया का दूसरा देश था जो सबसे जादा हजी भीजा यानि कि इंडोनेशिया दो लाग दाजी भीजा और हमने दो लाग हजी भीजे मुझे येकिन है कि इस बार भारत देश दुनिया क सबसे बड़ा देश होगा जो सबसे जादा हजी बिज़ा है एक नंबर का कर्ट्री मनने वाला है अभी इस बार महराज से पंद्राज जाद उस चान बजी लों हज जात्रा पर गए थे और मुझे एकीन है कि इस बार 20,000 का फिकर क्रॉस होने वाला है इसलिए मैं आपके माध करने के बाद हम उनको उनका कवर नंबर भीजेंगे जनुरी महीने में उसका लकी डॉर निकलेगा क्योंकि हमारे पास पंद्राजाद दोसोश्यानवी की जो सीटे हैं उससे जादा फार माने वाले हैं पिछली बार भी 35,000 आए थे और मुझे लगता है इस बार 50,000 से और लोगों ने आविधन कर दिया है तो उस आविधन में जहिए सी बात है कि हमको लखी डॉर निकलना पड़ेगा सब को भीजनी पाएंगे जिसका नंबर लगता है दिसंबर मेंने में लखी डॉर ने वाला है उनको हम लोग बुलाएंगे उनका पहला स्टॉर्मेंट हम जो एकिवन थाजन का है उसके बाद उनका पर सच्छड होगा उनके सारे डाकूमेंट जमा किये जाएंगे और उनको फिर हम हज़ पर भीजने काम करेंगे हमारी कोशिस यह है कि जो हमारे हज यातनी हज़ पर जाते हैं उनको जो दिक्कते होती हैं खास तोर से मेरे पास ज की बिलने के नहीं मिल पाती हैं और खास तोर से जो सोचाले होते हैं वो उनके हिसाब करी होते हैं हमारे इंडुसार से लोग हज़ पर जाते हैं हमारे महरा से जो लोग हज़ पर जाते हैं उनको इंडियन सीट की जरूत पड़ती है लेकिन हम महाँ पर कमोड उनको देते है इससे काफी दिक्ट जाती है उसके बारे में हमने प्रथाल मंत्री काले से निविदन किया है हमारे जो अलसक्रिक मंत्री हैं मुखतार अबास नक्वी जी उनसे निविदन किया है हमारी कुशिस किया है कि जैसे यहां पर आप देखेंगे नाक्पर में हजाओ से अरुंगाब में जब निजाम की गवर्मेंट थी तिलंगाना हैदराबाद के तो उन्होंने अपने बाशिंदों के लिए अपने वाशियों के लिए एक भक्ती निवास रुबाद बनाया हुआ था उसमें जो आज भी रुखते हैं लोग उनका हाज पचास से साड़ जार पर सस्ता हो जात हाजर जाते हैं भरत सरकार थो सर्ठे बहुति जाते हैं उनको परदे का इंड़ेम हो जाएगा है हम को displशेसी करें सरकार निवजयन करेंजाया कर Пट में भक्ति निवास वहां पर बनाकर आपने हेँ हां से जाने वाले है यात्रों को उसमें रुकाने की विवस्ता की जाए अभी मनें देखा कि ये कोई बड़ी बात नहीं है कि हज कमिटिया आफ इंडिया के पास खुदी पैसे हैं लगवग तीन से चार अजार क्रोड़ उपे हैं हज कमिटिया इंडिया के पास जो एफडी में हैं और उस पर हम ब्याज ले ले लगवग तीयत्तर से चौटर करोड़ों पर हर साल ब्याज मिलाए जबकि इसलाम में ब्याज हराम है ब्याज का पैसा हजमें बिल्कुल इस्तमाल नहीं सकता फिर भी जो पिछले सरकार तिनकी लपरवाई थी इस पर कोई काम नहीं किया गया हमने सरकार से कटिंभदन किया है की इस पैसे को भद्बनार है कें इस पैसे को जो मुस्लिम समाज की बच्चे पढ़ाई करते हैं जो हास होर् neighbor hem ने क्नो नहीं के लागो या वे उनके काम बलगाए जाया समाज के अधन के लिए इस पैसे का सिमय किया है इसंग काम हम्हुन में हाथ मिलि लगभाग भारस से 5-6 लाख लोग हर साल दर्शन के लिए मक्वरमदीने जाते हैं तो उनको भी हज कमेटी के माद्रिया से पहले प्रावेट पूर्स पर डिपेंड होते हैं प्रावेट टूर्स वाले कुछ अच्छे होते हैं पुछ पुरे वह आज के लिए पस इतना एकल फिर्म बिलेंगे एक विशेश ख़बर के साथ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर और बेल आइकन दबाना ना भूले आप हमारे निउस www.worldindynews.in पर भी देख सकते हैं दंयवाज तक दो